Hello guys, in this video you gonna understand what happens when ether reacts with excess of HI. तो आइए शुरू करते हैं। जैसे for example this is our ether R O R dash, और यहाँ पे हमने HI को ले लिया है एक्सेस में, HI is taken in excess. तो ऐसे केस में जो फाइनल आंसर आएगा that will be alkyl iodide. Alkyl iodide इसमें फाइनल आंसर आएगा। अब ऐसे कैसे होता है तो देखिए, सबसे पहले ये HI के साथ इंटरैक्ट करता है, HI के वन मोल के साथ इंटरैक्ट करता है, H के ऊपर डेल्टा प्लस होता है, I के ऊपर पार्शियल नेगेटिव होता है, O के ऊपर पार्शियल नेगेटिव है। तो O यहाँ पे अपना लोन पे डोनेट करता है H को, जिससे O और H में बॉन्ड बनेगा और ये बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा। अब इससे यहाँ फॉर्म हो जाएगा ROH, O पे आएगा पॉजिटिव चार्ज और यहाँ होगा R dash. अब जैसे कि आप जानते हो कि इसके अंदर S N two mechanism favour होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं, तो let us assume R plus जो है, सॉरी are dash जो है, यहाँ पे क्राउडिंग लेस है, तो आई नेगेटिव का अटैक यहाँ होता है, जिससे आई और आर में बॉन्ड बनता है और ये बॉन्ड ब्रेक होता है। इससे बन जाएगा अल्कोहल प्लस यहाँ बन जाएगा आर डैश आई। अब फर्दर आर डैश आई की तो कोई रिएक्शन होगी नहीं, लेकिन अल्कोहल की जब HI के साथ रिएक्शन होती है तो ऐसे केस में जो OH है वो हटके क्या आ जाता है, आई। किस तरीके से? सबसे पहले HI से OH को मिलता है H plus, ठीक है। ये मिलने के बाद यहां से ये बॉन्ड ब्रेक होता है और जैसे ही बॉन्ड ब्रेक होता है आई नेगेटिव यहाँ अटैक कर देता है Y S N two mechanism, और यहाँ आर आई का बॉन्ड बन जाता है। Let us take an example. मान लीजिए हमने यहाँ पे ले लिया कुछ ऐसा C H three O C H two C H three और let us से यहाँ HI excess में लिया, तो हमको देखना है कितने HI के मोल यहाँ पे कंज्यूम हुए, कितने units of HI are consumed per unit of this ether. तो सबसे पहले हमने क्या किया, H plus का यूज करके इसका प्रोटोनेशन किया। अब हमारे पास I minus है, I minus का हमने उस कार्बन पर अटैक किया जहां क्राउडिंग लेस थी, से यहाँ बॉन्ड बना और ये बॉन्ड ब्रेक हो गया। यहाँ फॉर्म हो गया सी एच थ्री आई और यहाँ फॉर्म हो गया C two H five O H. अब इसके बाद क्या होगा, अब इसके बाद HI के साथ इसकी अगेन रिएक्शन होगी और जो ये अल्कोहल है इसका OH हटेगा और OH हट के यहाँ पे क्या आएगा, आई। तो टोटल HI यहाँ पे कितने कंज्यूम हो गए, टोटल HI यहाँ पे दो कंज्यूम हो गए, सबसे पहला तो यहाँ पे और दूसरा अल्कोहल से रिएक्शन के बाद। Let us take one more example. Benzene है और यहाँ इथाइल है, इथॉक्सी बेंजीन है, और अगेन let us से HI हमने एक्सेस में ले लिया। सबसे पहले इस O का प्रोटोनेशन होगा। अब आई नेगेटिव का अटैक लेफ्ट में तो हो नहीं सकता, आई नेगेटिव का अटैक किधर होगा, राइट में, तो यहाँ अटैक होगा, इससे ये बॉन्ड टूट जाएगा और यहाँ बन जाएगा phenol प्लस यहाँ बन जाएगा इथाइल आयोडाइड, ठीक है। अब ये फिनॉल जो होता है फर्दर इसका OH रिप्लेस नहीं हो पाता है क्योंकि इस पॉइंट पे अटैक होना आई नेगेटिव का पॉसिबल नहीं होता, उसके अलावा ना कि ना ही यहाँ पे कैटायन स्टेबल बनता। तो यहाँ पे HI के एक्सेस होने के बावजूद कितना यूनिट कंज्यूम हुआ, only one unit of HI is consumed. This question is a very interesting question. इसमें आप पहले इसको पॉज कीजिए, वीडियो को ट्राई कीजिए कि कितने HI कंज्यूम होंगे। तो देखिए सबसे पहले आप किसी भी एक Ether को प्रोटोनेट कर दो। लेट अस से आपने इस Ether को प्रोटोनेट किया। अब ये करने के बाद आई माइनस जो होगा वो यहाँ पे अटैक करेगा, जिससे आई और सी में बॉन्ड बनेगा और ये बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा, ठीक है। इससे बनेगा यहाँ पे OH और प्लस यहाँ पे आएगा सी एच थ्री आई और यहाँ पे होगा O E T, sorry O methyl. अब अगेन इसका प्रोटोनेशन होगा, ये जो Ether है इसका प्रोटोनेशन होगा, H प्लस मिलेगा इसको क्योंकि HI excess में दिया हुआ है। फिर आई नेगेटिव का अटैक इस कार्बन पे होगा, जिससे आई और सी में बॉन्ड बनेगा और ये बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा via S N two mechanism. Due to this यहाँ पे दो OH आ जाएंगे और यहाँ बन जाएंगे two units of C H three I. अब उसके बाद जो ये OH है, ये जो OH है, ये दोनों OH हटेंगे during the reaction with HI, तो यहाँ पे two moles of two further units of HI will be consumed, जिससे OH के जाने के बाद यहाँ भी आई है और यहाँ भी आई है। तो टोटल HI अब तक कितना कंज्यूम हो गया, एक तो यहाँ कंज्यूम हुआ, एक यहाँ कंज्यूम हुआ, दो, तीन और चार, चार HI कंज्यूम हो चुके हैं। अब होता क्या है, जब आई और आई वन टू पोजीशन पे यानी एडजेसेंट पोजीशन पे लाई करते हैं तो यहाँ से आई टू रिमूव हो जाता है। आई टू के रिमूव होने के बाद यहाँ पे क्या आ जाता है, पाई बॉन्ड। ये आपको ध्यान रखना है कि आई टू पक्का रिमूव होगा, बाकी हेलोजन्स में ऐसा नहीं करेंगे। अब इसके बाद HI हमारे पास फर्दर अवेलेबल है, तो यहाँ पे पाई बॉन्ड ब्रेक होगा और मार्कोनिकॉफ रूल के हिसाब से यहाँ पे आई और एच का क्या हो जाएगा, एडिशन हो जाएगा। तो टोटल HI के यूनिट्स यहाँ पे कितने कंज्यूम हो गए, पाँच, five units of HI are consumed. Let us say guys यहाँ पे अपने पास है पी एच ओ पी एच और मान लीजिए इस केस में HI excess में हमने लिया तो reaction will not take place. इसको आप पूरा ओपन कीजिए तो आप पहचानेंगे ना तो यहाँ पे एस एन वन पॉसिबल है ना ही यहाँ पे एस एन टू पॉसिबल है। सो गाइस इस वीडियो में यू हैव सीन कि what happens when ether reacts with excess HI. सबसे पहले अल्कोहल और एल्काइल आयोडाइड बनेगा और फिर जो अल्कोहल बनेगा फर्दर उसकी रिएक्शन हो जाएगी। Okay guys, bye bye and take care.